बढ़ते आगे इसी बीच बड़ी खबर सामने आ रही है, जो MP Congress की पहली लिस्ट जारी हो गई है। Congress की पहली सूची में 144 प्रत्याशियों के नाम शामिल किए गए हैं। अंदाजा लगाया जा रहा था कि करीब 100 नाम पर सहमति बन गई है, लेकिन अब MP Congress ने करीब 144 प्रत्याशियों की सूची जारी कर दी है। इसमें श्योपुर से बाबू झांडेल को जगह दी गई है और साथ ही विजयपुर से रमिवास रावत को जगह दी गई। सबलगढ़ की बात करें, वहां से बैजनाथ कुशवाहा को टिकट दिया गया। जोरा से पंकज उपाध्याय और साथ ही अटेर से हेमंत कटारे को टिकट दिया गया है। लहार की बात करें तो वहां से डॉक्टर गोविंद सिंह को टिकट दिया गया। मेगांव से राहुल भदौरिया को टिकट दिया गया है। ग्वालियर रूरल एरिया की बात करें तो वहां से साहब सिंह गुर्जर को टिकट दिया गया। ग्वालियर ईस्ट की बात करें, वहां से सतीश सिकरवार पर पार्टी ने भरोसा जाहिर किया है। तो वहीं ग्वालियर साउथ की बात करें, वहां से प्रवीण पाठक को टिकट दिया गया। भितरवार की बात करें, लखन सिंह यादव को टिकट दिया गया है। तो वहीं डबरा से सुरेश राजा को जगह दी गई है। सेवड़ा की बात करें, वहां से घनश्याम सिंह को टिकट दिया गया है। भांडेर की बात करें, वहां से फूल सिंह बरैया को टिकट मिला है और दतिया से अवधेश नायक को जगह दी गई है। करेरा की बात करें, जो कि एससी सीट आती है, वहां से प्रगीलाल जाटव को टिकट दिया गया। पोहारी से कैलाश कुशवाहा को जगह दी गई है। भोपाल से मेरे सहयोगी शब्बीर हमारे साथ जुड़ गए हैं। शब्बीर, इसका बेसब्री से इंतजार था, इंतजार खत्म हो चुका है क्योंकि आज Congress की पहली सूची जारी हो गई और इस सूची में 144 प्रत्याशियों को जगह दी गई है।
बिल्कुल अलीशा, बेसब्री से इंतजार थी और Congress की तरफ से ये दावा भी किया जा रहा था जैसे ही पितृपक्ष यानी कड़वे दिन खत्म होंगे उसके बाद हमारी तरफ से लिस्ट जारी कर दी जाएगी। और News 24 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ बार बार ये दिखा रहा था कि जो लिस्ट होगी वो काफी जंबो होगी और बड़ी लिस्ट आएगी और लिस्ट देख के ही अंदाजा लगाया जा सकता है करीब 150 नाम हम बार बार दावा कर रहे थे और 150 नाम के करीब ही आए। 144 नामों पर मुहर लगी है और उनकी लिस्ट जारी की गई है। करीब 180 से 90 नाम थे जिसको पहले लिस्ट में फाइनल करने की तैयारी थी, लेकिन Congress की तरफ से फैसला लिया गया कि 144 नाम जारी किए जाएंगे। और उसमें बात की जाए तो वो तमाम सीटें हैं जहां पर पिछली बार Congress हारी थी, वो सीटें भी हैं और कुछ विधायकों की भी बात जो की जा रही थी उन विधायकों को भी टिकट दिए गए हैं। हम नामों की बात की जाए तो नामों में जातिगत समीकरण को भी ध्यान में रखा गया है और इसके साथ साथ उन नेताओं को भी टिकट दिए गए हैं जो बीजेपी से Congress में आए हैं। जैसे हम दतिया की बात करें, काफी वीआईपी सीट मानी जाती है मध्य प्रदेश की सियासत के लिहाज से। नरोत्तम मिश्रा यहाँ से विधायक भी हैं, गृह मंत्री भी हैं, उनके सामने नायक को टिकट दिया गया। ये Congress बीजेपी से Congress के अंदर आए हैं। और कई हम देख रहे हैं जो सीटों का ऐलान किया गया है इसके अंदर जो करीबी रिश्तेदार हैं Congress के बड़े नेताओं के, उनके परिवार को भी टिकट दिया गया है। जैसे महगांव की बात करें तो राहुल भदौरिया जो है Congress के जो नेता प्रतिपक्ष गोविंद सिंह उनके भांजे हैं, उनको टिकट दिया गया है। जिसे मैं दतिया का बता रहा था, जो बीजेपी से Congress में आए अवधेश नायक, उनको टिकट दिया गया है। इसके अलावा ऋषि अग्रवाल, केएल अग्रवाल के बेटे हैं ये, उनको टिकट दिया गया है बोरीबंद से, बमोरी से माफ कीजिएगा। इसके अलावा दिग्विजय सिंह के भाई हैं लक्ष्मण सिंह, उनको चाचौड़ा से जगह दी गई है। राघोगढ़ से विधायक है जयवर्धन सिंह, ये दिग्विजय सिंह के बेटे, इनको टिकट दिया गया। तो तमाम वो समीकरण साधने की कोशिश की गई है। और ये देख सकते हैं मुंगावली एक नाम और यादवेंद्र सिंह का भी नाम है। इनकी बात की जाए तो ये भी बीजेपी से Congress के अंदर आए हैं। नीरज शर्मा की बात करें जो सुर्खी से नजर आ रहे हैं, ये भी बात की जाए तो ये बीजेपी से Congress के अंदर आए। और Congress के अंदर से जो लिस्ट देखेंगे तो पूरी कोशिश यही की गई है कि जिताऊ उम्मीदवारों को टिकट दिया जाए। जो बार बार कहा जा रहा था Congress की तरफ से कि हम कोशिश ये कर रहे हैं कि जिताऊ उम्मीदवारों को टिकट दिया जाए। और अभी की लिस्ट को देखें तो टीकमगढ़ से यादवेंद्र सिंह जो पिछली बार का चुनाव हारे, काफी कम वोटों से चुनाव हारे थे, लेकिन उस सीट से वो जीतते रहे हैं, तो टीकमगढ़ से यादवेंद्र सिंह को टिकट दिया गया। पृथ्वीपुर से बात करें तो नितेंद्र सिंह राठौर को टिकट दिया गया है, निवाड़ी जिले से ही आते हैं और इनको यहाँ से टिकट दिया। इनके पिताजी की ये सीट हुआ करती थी, ब्रजेंद्र सिंह राठौर यहाँ से विधायक हुआ करते थे, कमलनाथ सरकार में मंत्री भी रहे थे, लेकिन कोरोना के कारण उनकी डेथ हुई थी, बाई इलेक्शन हुए थे, लेकिन बाई इलेक्शन में नितेंद्र सिंह राठौर चुनाव हार गए थे और अब फिर से एक बार पार्टी ने उनको मौका दिया। इसके अलावा खरगापुर की बात करें तो खरगापुर से चंदा गौर को फिर से भरोसा जताया गया। वो एक बार खरगापुर से विधायक रह चुकी है, लेकिन 2018 की बात करें तो 2018 में उनको हार का सामना करना पड़ा था। नीरज दीक्षित की बात करें महाराजपुर से तो उनको टिकट वापस से रिटर्न किया गया। राजनगर से नाती राजा विक्रम की बात की जाए तो वहां से ये खबरें निकल कर आ रही थी उनको बिजावर में अलीशा शिफ्ट किया जा सकता है, लेकिन उनको वहीं रखा गया है वापस से। आलोक चतुर्वेदी पिछली बार जीत कर आए थे और लग रहा था कि इस बार भी उनको वहां से टिकट दिया जाएगा, तो बिल्कुल उनको वहां से दिया गया। बड़ा मलेरा, बड़ी चीज निकल कर सामने आई है। राम सिया भारती जो वहां से एक लोधी कैंडिडेट है, साध्वी है, कथाएं वहां पर करती है, इनको वापस से टिकट दिया गया। बाई इलेक्शन में इनको टिकट दिया था, करीब 10,000 के आसपास के वोटों से हार गए थे। यहाँ पर लोधी कार्ड खेलने का Congress की तरफ से प्रयास किया गया है, क्योंकि जो अभी तक की बात की जाए तो अभी तक यहाँ पर यादव कैंडिडेट थे, लेकिन Congress की तरफ से फैसला लिया गया है कि वो उन्हीं को ही उतारने जा रही है। हट्टा से बात की जाए तो प्रदीप खटीक को टिकट दिया गया। और पवई से काफी मुश्किल लग रही थी कि इस बार मुकेश नायक को टिकट नहीं हो सकता, क्योंकि Congress की तरफ से कहा जा रहा था कि एक क्राइटेरिया बनाया गया जिसमें लगातार 3 बार हारने वाले और इसके साथ साथ जो 20,000 से हारे हैं उनको टिकट नहीं दिया जाएगा। लेकिन मुकेश नायक को ये कह सकते हैं कि दिल्ली के उनके संपर्क जो है वो काम आए और उनको टिकट मिला है। जीवनलाल सिद्धार्थ की बात करें तो उनको टिकट मिला है। तो ये पूरी लिस्ट देखेंगे तो एक चीज देखने में साफ हो रही है अलीशा कि खासकर ये वो सीटें हैं जहां पर Congress जीती नहीं है, जो शुरुआत की हम 70 से 80 सीटें।
शब्बीर, आप पर दोबारा लौटेंगे हम वापस, लेकिन इसी बीच।